लास्ट लेक्चर के अंदर हमने सीखा था कि आप किस तरीके से H T M L DOM events का यूज़ कर कर onclick इवेंट्स को यूज़ करते हुए अपने टेक्स्ट के कलर को चेंज करते हो। आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि अगर मैं इस बैकग्राउंड पोर्शन का कलर वाइट से चेंज करना चाहूँ किसी और कलर के अंदर, तो मैं स्पेसिफिकली उसको किस तरीके से यहाँ पर चेंज आउट कर सकती हूँ। हम प्रीवियस वीडियो का ही प्रोग्राम यहाँ पर यूज़ आउट करेंगे, बस इसके अंदर कुछ चीज़ों की एडिशन जो है वो मैं परफॉर्म आउट करूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक अदद पैराग्राफ जो है वो डिक्लेयर्ड आउट कर लेती हूँ, जिसके अंदर मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर बता देती हूँ कि आ, हम यहाँ पर लिखेंगे click anywhere in the window to change the background colour. ठीक है, तो इससे क्या होगा कि मैंने यहाँ पर एक पैराग्राफ डिक्लेयर कर दिया जिसमें मैंने बता दिया है कि आप जो है विंडो में कहीं पर भी क्लिक आउट करो तो उससे हमारी जो बैकग्राउंड विंडो होगी वो बेसिकली यहाँ पर उसका कलर चेंज हो जाएगा। इसको रिफ्रेश करते हैं एंड इस तरीके से यहाँ पर ये डिक्लेरेशन थी। अच्छा जी, मैंने जो पैराग्राफ लिखा है वो मैंने स्क्रिप्ट के टैग के अंदर लिख दिया, तो हम इसको यहाँ से कंट्रोल एस करते हैं, एच टू के बाद यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। देन मैं इसको रिफ्रेश करती हूँ तो यू कैन इजीली सी कि यहाँ पर हमारे पास हमारा पैराग्राफ आ गया है। अब क्योंकि मैं स्क्रिप्ट के टैग के अंदर हूँ तो मैं ऑलरेडी स्क्रिप्ट के टैग के अंदर यहाँ पर अपने फंक्शन को डिक्लेयर करती हूँ। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हम यहाँ पे विंडो डॉट onclick के फंक्शन को जो है वो डिक्लेयर करेंगे। आप यहाँ पर onclick के फंक्शन के अलावा भी अगर कोई और फंक्शन देना चाहें, जैसे हमने पहले दिया था, तो आप सिंपली वो फंक्शन भी यहाँ पर डिक्लेयर्ड आउट कर सकते हैं। लेकिन मैं सिंपली यहाँ पे onclick के फंक्शन को डिक्लेयर करूंगी। इस बार जो हम onclick लिखेंगे वो हम स्मॉल में लिखेंगे। यहाँ पर हम अपने माई फंक्शन को जो कि हमने ऑलरेडी डिफाइंड आउट किया था उसको यहाँ पर डिक्लेयर कर देंगे। तो आप यहाँ पे पूरा कंप्लीटली प्रोसेस देख सकते हो कि ये फंक्शन, ये फंक्शन एंड ये फंक्शन तीनों के तीनों यहाँ पर मेरे पास वर्किंग करेंगे। तो उसी प्रीवियस फंक्शन को मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, एक अदद फंक्शन दोबारा से जैसे हमने पहले डिफाइन आउट किया था यहाँ पे फंक्शन माई फंक्शन करके, हम सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी फंक्शन माई फंक्शन कर कर जो है वो जो है डिक्लेयर करेंगे अपने ब्रैकेट्स के साथ। एंड यहाँ से अब हम अपने कॉलम्स को ओपन अप करेंगे। I have just done a mistake over here, जिसके लिए मैं यहाँ से इसको रिमूव करती हूँ and we have our brackets and brackets के बाद आपने यहाँ पर इस तरीके से डिक्लेरेशन को ओपन कर देना। अब डिक्लेरेशन आप दोबारा किस तरीके से दे सकते हो, हम सेम वही document dot element get element by ID का यूज़ करेंगे। आप यहाँ पर अगर कंसोल लॉग वगैरह को यूज़ करना चाहो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। अब हमने यहाँ पर अगर पहले आईडी मैंने डिफाइन आउट की थी तो मैं अगर दोबारा भी आईडी डिफाइन आउट करूँगी तो आई थिंक यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट आउट हो सकती है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, इस बार हम अपने जो एलिमेंट है उसको बाय टैग के एलिमेंट के साथ यूज़ करते हैं, ठीक है। टैग नेम का एलिमेंट जो है वो हम यूज़ करते हैं। हम अब तक क्या कर रहे थे कि गेट एलिमेंट बाय आईडी को यूज़ करते हुए अपने जो है क्या कहते हैं आउटपुट को डिक्लेयर करते। आज हम यहाँ पर एक टैग नेम के थ्रू जो है वो इसको डिक्लेयर आउट कर सकते हैं। आप यहाँ पर आईडी भी दे सकते हो, आप यहाँ पर टैग भी दे सकते हो, लेकिन अगर मैं दो बार आईडी दूंगी तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगी, इसलिए मैं यहाँ पर एक अदर टैग क्रिएट कर लेती हूँ एंड टैग के अकॉर्डिंगली इसको डिक्लेयर करती हूँ। टैग का नाम क्या दूंगी मैं यहाँ पे, टैग का नाम मैं इसको बॉडी दे सकती हूँ, या फिर अगर आप चाहें तो मैं यहाँ पर इसको बैकग्राउंड टैग के नाम में डिक्लेयर कर सकती हूँ। साथ ही साथ मुझे यहाँ पर क्या करना होगा, एक अदद स्ट्रिंग कंसाइज जीरो वैल्यू देनी होगी एंड जीरो वैल्यू देने के बाद हम यहाँ पर सिंपली इसकी स्टाइलिंग को डिक्लेयर करेंगे। तो मैं डॉट स्टाइल डॉट बैकग्राउंड को यहाँ पर कंसीडर करती हूँ और साथ में हम यहाँ पे background color को डिक्लेयर कर लेते हैं। अच्छा, हम यहाँ पर एक चीज़ और कर सकते हैं कि अगर मैं इस बैकग्राउंड की जगह वापस जो है वो बॉडी को ही डिक्लेयर करूं, क्यों? इसलिए ताकि जो मेरे पास यहाँ पर बेसिकली क्या है बैकग्राउंड है वो दोनों चीज़ें जो है एक दूसरे के साथ कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे background color जो होगा वो मेरे पास बिल्कुल ठीक आएगा। तो background color में यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली डिक्लेयर कर देती हूँ येलो, ठीक है। आपने जो है वो आपके अकॉर्डिंगली इसको कंसीडर कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने background color जो है वो येलो डिक्लेयर कर दिया। हमने क्या किया, हमने टैग नेम यूज़ किया, इसमें मैंने एक अदद बॉडी यूज़ की। बॉडी क्यों यूज़ की, क्योंकि आगे मैं background color की कमांड दे रही हूँ तो background color की कमांड जो है वो दूसरे बैकग्राउंड के टेक्स्ट के साथ जो है वो स्ट्रिंग के साथ मिक्स हो सकती है, इसलिए मैंने इसको चेंज कर कर बॉडी में डिक्लेयर कर दिया एंड बॉडी कलर को येलो जो है वो मैंने डिक्लेयर आउट कर दिया। तो चलिए इसका आउटपुट अब हम यहाँ पे चेकआउट करते हैं। अच्छा जी, ये तो हमारा ऑफिशियल प्रोग्राम था। इसको रिफ्रेश करते हैं, क्लिक करके देखते हैं तो हमारा कलर यहाँ पर फिलहाल के लिए चेंज आउट नहीं हो रहा। उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है कि मैंने यहाँ पर जो background color डिक्लेयर किया था इसमें मैंने सी स्मॉल डिक्लेयर किया, तो हम यहाँ पे सी को कैपिटल डिक्लेयर करेंगे एंड then हम यहाँ पर अपने प्रोग्राम को रन आउट करेंगे। अब मैं यहाँ पर जब जाकर इस प्रोग्राम को रिफ्रेश करूंगी और सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी, so you can easily see कि जो बैकग्राउंड का कलर है वो यहाँ पर चेंज होकर येलो कलर में शिफ्ट आउट हो गया। तो बताने का बेसिक मकसद ये था कि एक छोटा सा जो हमारे पास अल्फ़ाबेट होता है वो डिफरेंट टाइप के मीनिंग्स यहाँ पे डिक्लेयर करता है, यानी कि स्मॉल सी का एक अलग डोम है और जो हमारा कैपिटल सी है उसका एक अलग डोम है। अब यहाँ पर एक सवाल होता है कि हमारा ये जो कलर वाला पोर्शन था ये क्यों रन नहीं हुआ। तो एट ए टाइम जब हम javascript में दो या दो से ज़्यादा जो है वो कोडिंग को परफॉर्म आउट करेंगे तो जो भी आपने लास्ट में फंक्शन डिक्लेयर किया होगा वो यहाँ पर रन आउट होगा, उससे पहले वाला फंक्शन यहाँ पे रन आउट नहीं होगा। तो इस बात का ख्याल आपने लाजमी रखना है। हमने ये सारी चीज़ें स्टार्टिंग में पढ़ी थी, तो अगर आपने अभी तक javascript की वाली प्लेलिस्ट को चेकआउट नहीं किया है तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। उसके अंदर मैंने ईच एंड एवरी डिटेल इन सब चीज़ों से रिलेटेड ऑलरेडी डिक्लेयर आउट कर कर रखी है। तो इस वजह से हमारी जो दूसरे फंक्शन की कमांड थी वो यहाँ पर रन हो गई एंड हमारा बैकग्राउंड येलो कलर में चेंज हो गया।